हेलो फ्रेंड्स वेलकम बैक टो माई चैनल लताकी लाइबरेरी आज मैं आपके साथ बहुती सुन्दर बहुती आसान और प्रोजेक्ट पैटन सेयर करने जारी हूँ इस पैटन को आप लेडिज, गल्स, बेबी और जेंड्स के ओल प्रोजेक्ट में अपलाई कर सकते हैं इसके अलावा आप इस पैटन को कैप में भी अपलाई कर सकते हैं बनके बहुती सुन्दर हमारा ये पैटन आ जाता है और रॉंग साइट से हमारा ये पैटन बनना फंदे सीधे बुन लेने, यह नेस्ट फंदों पे हमारा पैटन बनेगा चार फंदों पे, तो देखे चार फंदों में से हमने दो फंदे सीधे बुनने, एक और दो, यह दो फंदे सीधे बुने, फिर धागा अपनी साइड करेंगे, अब देखे नेस्ट हमने दो फंदे एक साथ भुनने हैं और इंसे हमें ह्पांच फन्दे बना ले Gates connect । डेखे इदागा अपनी साइड है देखें दो भंदे एक साथ भुनेंगे एक्पन्दा हों गया फिर देखें दूसरे फंदेक लिए सलाइपे धागा रोल करेंगे फिर देखे तीसरे फंदे के लिए इन दो फंदों को एक साथ बुनेंगे फिर देखे चोथे फंदे के लिए हमने सलाइपे धागे को रोल कर लेना है और पांचवा फंदा इन दो फंदों को एक साथ बुनके बना लेंगे तो देखे ये दो फंदों से हमारे प पान्च फंदें बना लेने एक हो गया दूसरा फंदा इन नाई पर रूल करके तीसरा फंदा इन दो फंदो को एक साथ मुनके छोथ्रा कॉफंदा थना रूर करके और पाचवा फंदा इन दो दो फंदों को एक साथ बुनेंगे और इनसे 5 फंदे बना लेंगे लास्ट में देखें दो फंदे सीधे बुन लेंगे फिर धाग अपनी साइड लास्ट का फंदा उल्टा तो देखें रॉंग साइड से हमारी पैटन की फर्स रो कंप्लेट हो गई अब देखें फ्रंट अब सेकिंड रो में देखें पैला फंदा उता लेंगे फिर धागा अपनी साइड दो फंदे उल्टे बुन लेंगे फिर धागा पीछे करेंगे अब देखें हमने दो फंदों से जो पांच फंदे बनाए हैं तो इन में से दो फंदे हम एक साथ बुनेंगे यह देखें य इन पांच फंदों से हमें फिर दो फंदे बनाने हैं तो देखें ये दो फंदे हमने एक साथ बुने और एक फंदा बन गया अब देखें ये तीन फंदे हैं इनको एक साथ बुनेंगे तो इससे हमारा दूसरा फंदा बन जाएगा ये देखें फिर दागा अपनी साइड दो फंदे उल्टे बुनेंगे, फिर धागा पीछे, फिर देखे हमने दो फंदे एक साथ बुन लेने हैं, यह देखे, फिर देखे, यह तीन फंदे एक साथ बुनेंगे, इससे हमारा दूसरा फंदा बन जाएगा, फिर धागा अपनी साइट करेंगे, दो फंदे उल्टे बुन तीन का एक करेंगे तो देखे दो फंदों से जो हमने पांच फंदे बनाए थे फिर हमने उन पांच फंदों से दो फंदे बना दे फिर धागा अपनी साइड करेंगे दो फंदे उल्टे बुन लेंगे धागा पीछे लास्ट का फंदा सीधा तो देखे ये फ्रंट साइड से हमारी second row complete हो गई अब देखे wrong side से third row अब third row में हमारा pattern repeat होगा तो देखे यहां पे repeat की एक row पहला फंदा उतार लेंगे धागा पीछे करेंगे दो फंदे सीधे बुन लेंगे यह दो फंदे हमने सीधे बुनने हैं यह देखे यह front side से दो फंदे हमारे उल्टे आए हैं फिर धागा अपनी side करेंगे और देखे front side से जिन दो फंदों पे pattern बना है back side से देखे उनी दो फंदों पे हमारा pattern बनेगा थार्ड रो में तो देखे यह दो फंदे हमने एक साथ बुनने हैं और इनसे हमें पांच फंदे बना लेने तो एक हो गया दूसरा फंदा सलाई पे रोल करके तीसरा फंदा इन दोनों फंदों को एक साथ बुन के चोथा फंदा सलाई पे रोल करके और पांचवा फंदा इन दो फंदों को एक साथ बुन के फिर धागा पीछे करेंगे दो फंदे सीधे बुन लेंगे फिर धागा अपनी साइड करेंगे दो फंदे एक साथ बुन लेंगे और इनसे पांच फंदे बना लेंगे तो सेम प्रोसिस रिपीट करते हुए wrong side से अपनी third row complete करेंगे देखें wrong side से हमारी third row complete हो गई third row में हमारा pattern repeat हो रहा था अब हमने अपने pattern को ऐसे ही repeat करते जाना है और बनके देखें हमारा pattern कुछ इस तरह से आ जाएगा ये देखें बहुती सुन्दर और बहुती आसन pattern है आप इसे all project में apply कर सकते है दोस्तों अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो किरपया like करे, share करे, comment करे और आप हमारे channel में नहीं हों तो please subscribe करना न भूले Thank you